हेलो एवरीबॉडी, आज मैं आपके लिए ये Garlic Seasoned Potatoes की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये इटालियन डिश न्योकी और नूडल्स के बीच का क्रॉस कॉम्बिनेशन है। इसके Ingredients बहुत ही सिंपल हैं और बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। और हाँ, मैं इसको बनाने का बिल्कुल सही तरीका बताऊंगी। ये बिल्कुल भी फ्लैट नहीं होंगे और टूटेंगे भी नहीं। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा क्योंकि ये रेसिपी बिल्कुल ही परफेक्ट बनने वाली है। देखिए, शाइनी, ग्लॉसी एंड बिग। तो फिर शुरू करते हैं। 500 ग्राम आलू को बराबर साइजेस में काट करके इनको बॉईल कर लीजिए। इनको आप छिलके समेत बॉईल मत कीजिएगा, ऐसे कट करके बॉईल करिए। और हाँ, इसको चेक ज़रूर कर लीजिए कि ये पक गए हों। इसके लिए एक स्क्रूअर की मदद ले लीजिए। और अब हम गरम-गरम आलू को एक बोल में ट्रांसफ़र करेंगे और फिर इसको मैश करेंगे। इसको मैश करने के लिए आप चाहे पोटैटो मैशर को यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो फिर आप इसको हाथों से भी मैश कर सकते हैं। बस आलू को थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजिएगा। अब यूज़ करेंगे potato starch. ये मैं 200 ग्राम लूँगी। अगर आपके पास में potato starch नहीं है तो आप कॉर्नफ्लावर भी यूज़ कर सकते हैं। उसमें आधा टीस्पून नमक को ऐड करके इसको बहुत ही अच्छी तरीके से गूंदना है। इसमें बिल्कुल भी लम्प्स नहीं होने चाहिए हैं। पहले हम इसको इस तरीके से गूंद लेंगे और फिर इसमें जो आलू उबाला था ना हमने गरम पानी, उसको थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे। एक साथ बिल्कुल भी आपको पानी ऐड नहीं करना है। Teaspoon by teaspoon, spoon by spoon आपको पानी ऐड करना है। और फिर हमको इसको बनाना है बिल्कुल स्मूथ डो, जैसे रोटी का आटा होता है ना, इस तरीके का डो आपको बनाना है, बिल्कुल ही स्मूथ। देखिए इस तरीके से ये सॉफ्ट और बाउंसी हो गए हैं। आपका डो ही तय करेगा कि आपकी रेसिपी कैसे बनेगी। अब बस सिंपल है, इसके छोटे-छोटे बॉल्स ऐसे बना लीजिए जैसे रसगुल्ले होते हैं ना, हम उसको बिल्कुल स्मूथ करते हैं। आपको इन बॉल्स को भी ऐसे ही स्मूथ करना है। फिर एक कांच की बॉटल की मदद से इसको ऐसे दबा देना है। इसको पहले फ्लैट नहीं करना है, डायरेक्टली आप कांच की बोतल से ऐसे दबाइए। इस डिश को बिल्कुल परफेक्ट बनाने के लिए आपको सिर्फ 2-3 बातों का ख्याल रखना है। पहली चीज़, बॉटल प्लास्टिक की नहीं, सिर्फ कांच की होनी चाहिए। दूसरी चीज़, बॉटल के मुंह के ऊपर में आपको ऑयल, तेल कुछ नहीं लगाना है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात, आपको इसके बॉल्स को बना करके फ्लैट नहीं करना है, डायरेक्ट बॉटल से प्रेस करना है। देखिए ये सारे बन के रेडी हो चुके हैं, बिल्कुल मशरूम के जैसे लग रहे हैं और बच्चों को बहुत ही पसंद है और बड़ों को भी। अब एक गरम-गरम पतीले में पानी लीजिए, उसको एकदम पूरी तरीके से बॉईल हो जाने दीजिए। फिर इनको एक एक करके ड्रॉप करिए, बिल्कुल आहिस्ता से। आंच को धीमी कर लीजिए ड्रॉप करते टाइम। अगर आपको हाथों से ड्रॉप करना पसंद नहीं है तो आप किसी स्पून की मदद से भी ऐसे इनको ड्रॉप कर सकते हैं।
अब एक दफ़ा जब सारे इसमें ड्रॉप हो जाए तब आप आंच को तेज़ करिए। ये जैसे पकते चले जाएंगे अपने आप ऐसे उठते चले जाएंगे। देखिए ये बिल्कुल ही धीरे धीरे परफेक्टली ऐसे उठ रहे हैं और आप यकीन मानिए इसमें से एक भी टूटने वाला नहीं है। ये एकदम परफेक्ट फूले फूले मोटे मोटे ऐसे होते हैं ना, इस तरीके से। ज़्यादा इनको चलाने की ज़रूरत नहीं है, बस एक दो बार ऐसे ऐसे हिलाकर देख लीजिए। ये देखिए ये बिल्कुल ही परफेक्टली उठ चुके हैं, लेकिन अभी आपको इनको नहीं निकालना है क्योंकि अभी भी ये साइज़ में एटलीस्ट डबल होने हैं। ये जिगल कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हम इसको पाँच मिनट और बॉईल करेंगे। और अब आप देखिए पूरा पतीला भर चुका है और ये फूल के बिल्कुल गुप्पा हो चुके हैं, साथ में बिल्कुल ही ग्लॉसी दिख रहे हैं। अब इसको तुरंत ही बर्फ़ के पानी में ऐड करिए और इसको ऐसे ही पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए। पाँच मिनट के बाद इसको बर्फ़ के पानी से आपको हटा देना है। फिर अपने मनपसंद सीजनिंग ऐड करिए। मैंने हरी धनिया, लाल मिर्च और Oregano ऐड किया है। आप चाहे तो इसमें सोई सॉस वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। फिर 30 मिलीलीटर तेल लेंगे। फिर इसमें ऐड करेंगे 30 ग्राम मक्खन का। मैंने अमूल का मक्खन लिया है, इसमें पहले से नमक होता है। इसमें एक टेबलस्पून गार्लिक यानी कि लहसुन चॉप किया हुआ ऐड करेंगे। इसको चला करके गरम गरम इस पर डाल देंगे और इसको मिक्स कर लेना है। देखिए बिल्कुल ही सॉफ्ट, च्यूई एंड डिलिशियस बने हैं। आप इसको नाश्ते में खा सकते हैं या फिर बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में दे सकते हैं। इनफैक्ट ये बहुत ही जल्दी बनने वाला लंच और डिनर भी बन सकता है और साथ में आप इसको ब्रंच में भी खा सकते हैं। अगर रेसिपी पसंद आई है तो थम्स अप दे दीजिए और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन के बेल को प्रेस कर दीजिए। देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद, thank you.